हेलो नमस्ते मैं हूँ नाना अगरवाल आज हम बात करेंगे डिप्रेशन के बारे में मैं आपको कुछ ऐसे योगासन बताऊंगी जो हमें डिप्रेशन से बाहर निकलने में हमें मदद करेंगे पॉजिटीव रखेंगे से स्टार्ट करते हैं डिप ब्रेश के साथ नोस से इनहील माउस से एक्जील पूरा फोकस ब्रीफिंग पर डिप ब्रीफ लेनी है कि अनने हैं कि अना है है यूगे ओने हैं आख यूगे आख ये शारी ब्रीफिंग टेकनिक यह जो हमें ज्यादा oxygen देती है, mind को relax रखती है और positive thought लाती है अगर हम depression में जा रहे हैं तो हमें वहां से overcome करने में हमें help करती है और second, मैं आपको ऐसा प्राणयाम बताती हूँ, कि आप इसको regular करें, और regular करने के साथ, sudden कभी हमें panic attack आता है, या बहुत कभी depression या बहुत low feel होता है तब अगर आप इसको करते हैं, तो आपको तुरंट relief मिलेगा, इसका नाम है अनलोम विलोम, सही तरीका करने देखने के लिए, मैं आपको नीचे लिंक दे दूगी, आप उसमें जाके देख सकते हैं इसको आप रोज 10-15 मिनिट करें और अगर sudden कभी आपको बहुत low feel होता है या आपको लगता है कि आप panic attack की situation आ रही है या panic attack आपको आने लगते हैं तो उसमें आप इसको रोज करें दीरे दीरे इसका time बढ़ा के 15-20 मिनिट करें और panic attack अगर आपको आ रहा है तो इसको आदे घंटे आदे घंटे सुबह शाम करें इसको करने से आप बिल्कुल आपको relax feel करेंगे और थोड़ा सा आप बोड़ी को stretch करें वो मैं आपको बता देती हो breathe in breathe out nose से inhale करें mouth से exhale nose से inhale mouth से exhale यहीं से चाइल्ड पोस में चले जाएं ब्रीधिंग नॉर्मल फुल फोकस अपनी करें रुकिंगे अपने अपने राइट हैंड पे लेफ्ट हैंड को रखके कुछ ब्रीध के लिए रुकेंगे ऐसा करने से जो हमारी शोल्डर है हमारे जो हैंड है पूरी तरीके से स्ट्रेच होंगे सेंटर में अपने फिंगर टिप्स की हेल्प से वाक करते हुए बापस आएंगे सीम अपने फिंगर्स अपने हातों से वाक करते हुए दुबारा चाइल्ड पोज में जाएंगे चाइल्ड पोज से यहीं से ज 내ा अंवें ईयाएंगे ऑ्थबार्दे बहैंगें बहाँ हो बहीं बहाँ हो Cristo बहाँ हो बहाँ हो बहाँ हो़ो ऑो से अनारध्ड हो बहाँ हो जेंग्स हुबार्दाब्सबाम होड़ों इथ ब्रेट आउट अगर आप ये रेगुलर करते हैं बॉडी की स्ट्रेचिंग और जो प्राणायाम है प्राणायाम अनलोग विलों के साथ आप कपाल भाती और भस्तरिका भी कर सकते हैं करने का तरीका मैंने पहली वीडियो में बताया हुआ है मैं नीचे लिइंक में भी उन वीडियो का लिइंक मैं आपको नीचे दे दूँँगी आप इसको रेगुलर करिए ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे मुझे